Hello my dear friends, myself Vikas Yadav, a team member of Youth Power Academy. जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मैं यहाँ पे इंडियन पॉलिटी की क्लास ले रहा हूँ और इंडियन पॉलिटी में मैंने हिस्टोरिकल बैकग्राउंड से स्टार्ट किया है। अगर मैं बात करता हूँ हिस्टोरिकल बैकग्राउंड की तो मैंने ऑलरेडी 13 मॉड्यूल्स कवर कर चुका हूँ। This one is the 14th module of historical background. ठीक है, तो हमने प्रीवियस मॉड्यूल में अपने बात किया Indian council Act 1861 की। आज हम बात करेंगे दोस्तों Indian council Act 1892 की। जैसा कि हमने जब भी हम बात करते हैं किसी भी एक्ट की तो हम सबसे पहले क्या बात करते हैं, सबसे पहले हम बात करते हैं बैकग्राउंड की। बैकग्राउंड की कि आखिर उस समय की तात्कालिक परिस्थितियां क्या थीं जिससे कि ब्रिटिशर्स को एक नए एक्ट के साथ आना पड़ा। जब मैं बात करता हूं Indian council Act 1892 की तो बैकग्राउंड में सबसे पहला हमारा ध्यान होगा इंडियन नेशनल कांग्रेस का एस्टेब्लिशमेंट 1885 में। जब 1885 में इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना होती है तो उसके साथ कई थ्योरीज आती हैं कि आखिर इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना क्यों की गई थी, उसके मेजर रीजंस क्या थे। इन सभी रीजंस के बारे में आपके दीपक वर्मा जी डिटेल में डिस्कशन करेंगे, जिसमें आपसे डिस्कशन करेंगे वो सेफ्टी वाल्व थ्योरी की, कि आखिर सेफ्टी वाल्व थ्योरी की तरह क्यों ट्रीट किया जाता है इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना को उस समय। तो जब इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना हुई तो हम ये देखते हैं कि at that time Indians were getting aware about their rights. जो इंडियंस जब स्थापना उस समय 85 तक पहुंचते पहुंचते हमें देखते हैं कि जो इंडियंस थे वो अपने राइट्स को लेके अवेयर हो रहे थे।
राइट्स को लेकर अवेयरनेस हो रहे थे। साथ ही साथ उस समय आप ये भी देख रहे होंगे कि एक नेशनलिज्म भी जो है लोगों में एक नेशनलिज्म की भावना भी जागृत हो रही थी। तो जब हम बात करते हैं इंडियन नेशनल कांग्रेस के इनिशियल फेज की, तो ये बोला गया, जब इंडियन नेशनल कांग्रेस के इनिशियल फेज की अगर मैं बात करता हूँ तो उस समय ये एक जनरल जो थिंकिंग थी वो थिंकिंग ये थी कि ब्रिटिशर्स वांट टू जस्ट, या they want to just, they want to do something good for the Indian peoples. वो जो है भारतीयों के बारे में अच्छा करना चाहते हैं, लेकिन उनको लगता था कि कोई ऐसी संस्था नहीं है, कोई ऐसा ऑर्गेनाइजेशन या इंस्टीट्यूशन नहीं है जो कि भारतीयों के डिमांड को ब्रिटिशर्स के सामने रख सके। तो ये उस समय का जनरल कंसेप्शन था कि Britishers want to do just for the Indian people, but there is no any formal organization or institution which can pass the message of Indian people to the Britishers. तो ये जनरल परसेप्शन था कि आखिर इंडियन नेशनल कांग्रेस की उस समय स्थापना क्यों की गई। इसीलिए हम शायद ये भी बोलते हैं कि उस समय जो इंडियन नेशनल कांग्रेस का जो अगर फंडामेंटल्स की बात करते हैं तो उन्होंने प्रेयर्स, पिटीशंस और मीटिंग्स पे ज़्यादा बिलीव किया था कि अब हम जो है प्रार्थना करेंगे ब्रिटिशर्स से, उनके सामने पिटीशन रखेंगे कि these are the major demands of Indian people and you have to cater it. आप इसको कोशिश करिए कि हमारी नीड्स को, हमारी आवश्यकताओं को आप पूरा कर सकें। तो जी these were the general perception. तो अगर मैं बात करता हूं इनिशियल टाइम पीरियड में जो आपके इंडियन नेशनल कांग्रेस के उनकी डिमांड्स क्या क्या थी, थोड़ा डिमांड्स पे आप ध्यान दीजिए। उनकी डिमांड्स, मेजर डिमांड्स अगर मैं बात करूं तो पहली डिमांड्स ये थी उनका extension of governor general legislative council, कि आप गवर्नर जनरल लेजिस्लेटिव काउंसिल के जो मेंबर्स हैं उसको एक्सटेंड करिए।
और साथ ही साथ ये भी बोला कि नॉमिनेशन का प्रोसेस न अडॉप्ट करके आप इलेक्ट करिए उनको, उनके मेंबर्स को। उनकी डिमांड्स क्या क्या थी कि आप जो गवर्नर जनरल लेजिस्लेटिव काउंसिल में जो आप वायसराय नॉमिनेट कर रहे हैं उनको नॉमिनेट न करके इलेक्ट करिए। मतलब वहां पे ये डिमांड आ रही है कि जो आप इंडियंस को as a non official members include कर रहे हैं गवर्नर जनरल लेजिस्लेटिव काउंसिल में, उनको नॉमिनेट मत करिए, उनको इलेक्ट करिए। इसका मतलब एक प्रोसेस ऑफ इलेक्शन को आप अडॉप्ट करिए। तो reform of the legislative council and adoption of the principle of election in place of nomination. और भी उनकी डिमांड्स थी, और डिमांड्स अगर मैं बात करूं तो उनकी मेजर डिमांड्स थी कि a simultaneous election या sorry simultaneous examination of Indian civil service to be held in India and England. ठीक है, अगर मैं पिछले एक्ट की, पहले एक्ट की मैंने बात किया था उसमें क्या किया गया था, ओपन कंपटीशन इंट्रोड्यूस तो किया गया था इन इंग्लैंड में, लेकिन यहाँ पे वो डिमांड्स कर रहे हैं कि एक साइमल्टेनियस एग्जामिनेशन होना चाहिए जो कि इंग्लैंड में भी हो साथ ही साथ इंडिया में भी हो। और अगर और भी उनकी मेजर डिमांड्स थी, और उनकी मेजर डिमांड्स क्या थी कि आप अपने जो मिलिट्री एक्सपेंडिचर हैं उसको कम करिए, जो आप एनेक्सेशन कर रहे हैं बाहरी देशों में with the help of Indian soldiers, ठीक है, आप उनमें जो एक्सपेंडिचर कर रहे हैं आप उस पर खर्च कम करिए, ठीक है। और भी उनकी डिमांड्स थी कि principle of election instead of nomination, ठीक है, ये मैंने पहले भी बात किया था। और एक और उनकी मेजर डिमांड्स थी कि जो right to discussion on budget, जो अगर मैं बात करता हूं Indian council Act 1861 की, तो वहां मैं जब बात करता हूं गवर्नर जनरल लेजिस्लेटिव काउंसिल की, तो वहां पे आप देखते हैं कि गवर्नर जनरल लेजिस्लेटिव काउंसिल कानून बना तो सकता था, लेकिन उनकी लिमिटेशन थी। लिमिटेशंस क्या क्या थी कि वो एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में क्वेश्चन नहीं कर सकता था, साथ ही साथ फाइनेंशियल मैटर पे कोई डिस्कशन भी नहीं कर सकता था गवर्नर जनरल लेजिस्लेटिव काउंसिल में। तो यहाँ पे जब 1885 में इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना होती है, उसकी स्टेबलाइजमेंट होती है, तो उनकी जो मेजर डिमांड्स आती हैं उनमें से एक जो मेजर डिमांड्स थी कि हम बजट पे हमारा ये अधिकार होना चाहिए कि हम गवर्नर जनरल लेजिस्लेटिव काउंसिल में उसके बारे में डिस्कस कर सकें।
और साथ ही साथ उन्होंने ये भी अधिकार मांगा कि हम को इतना तो अधिकार दीजिए कि कम से कम हम एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में सवाल तो कर सकें, क्वेश्चन तो करें। तो these were the major demands of the Indian National Congress in initial periods, कि शुरुआती समय में ये उनकी मेजर डिमांड्स थी। ठीक है, तो आप इस बैकग्राउंड को अपने माइंड में रखिए कि आखिर उस समय की तात्कालिक परिस्थितियां क्या थी कि ब्रिटिशर्स को या ब्रिटिश पार्लियामेंट को एक नए एक्ट के साथ आना पड़ा। देखिए, बैकग्राउंड से आपको प्रोविजन के बारे में काफी कुछ पता चल रहा होगा कि आखिर जो प्रोविजन जो डिसाइड किए जा रहे हैं कहीं ना कहीं वो उन समय की परिस्थितियों पर निर्भर कर रहे थे कि उस समय की जो परिस्थितियां हुआ करती थी उसी के अकॉर्डिंग जो डिमांड्स वगैरह हुआ करती थी उसी को जो है ब्रिटिशर्स कैटर कर रहे हैं। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए अब हम बात करते हैं मेजर प्रोविजंस की। प्रोविजन के पहले एक स्ट्रक्चर आपको दे देता हूं कि आखिर स्ट्रक्चर क्या था। स्ट्रक्चर में ज्यादा चेंजमेंट नहीं आता है। सबसे ऊपर क्राउन, उसके नीचे ब्रिटिश पार्लियामेंट या गवर्नमेंट, उसके नीचे सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, साथ ही साथ Indian council as advisory body. Then the structure was 5 + 1। यहाँ पे हम लिखते हैं, क्लियर नहीं, यहाँ पे रीजन क्लियर नहीं होगा। Then हम उसके बाद करते हैं एक बॉडी की, that 5 + 1 + 10 to 16। ठीक है, this body was known as Governor General Executive Council and this body was known as Governor General Legislative Council. अगर मैं प्रीवियस एक्ट की बात करूं तो वहां पे 1861 की अब मैं बात करता हूं, थोड़ा सा बात कर लेता हूं। 1861 में क्या था, सबसे ऊपर क्राउन थे, then British parliament थी, then आपके सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे, then आपकी बॉडी क्या थी, गवर्नर जनरल लेजिस्लेटिव काउंसिल वाली, जिसमें कितने मेंबर्स हुआ करते थे, 5 + 1 + 6 to 12।
ओके फ्रेंड्स, ठीक है, 6 to 12। तो आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे पहला जो चेंजमेंट आता है, स्ट्रक्चर में कोई चेंज तो नहीं आता है, लेकिन आप पहला चेंजमेंट देखिए, इंडियन नेशनल कांग्रेस की क्या पहली डिमांड थी, उसकी डिमांड क्या थी कि extension of governor general legislative council. तो यहाँ पे पहला चेंजमेंट किया जाता है कि गवर्नर जनरल लेजिस्लेटिव काउंसिल में जहां पे पहले कितने मेंबर्स हुआ करते थे, 5 + 1 + 6 to 12। अब चेंजमेंट मेजर क्या आता है, इसको 5 + 1 को एज it is रखा जाता है, लेकिन उनके गवर्नर जनरल लेजिस्लेटिव काउंसिल में अब 10 to 16 members हो सकते थे, जहां पे पहले 6 to 12 थे, अब 10 to 16। इसका मतलब उनकी पहली डिमांड्स को यहाँ पे फुलफिल किया जाता है। ठीक है, तो पहला प्रोविजन क्या था, the power of the first provision was it increase the number of additional non-official members in central Governor General Legislative Council as well as Provincial Legislative Council. इसका मतलब क्या था? इसका मतलब ये था कि जो सेंट्रल लेवल पे गवर्नर जनरल लेजिस्लेटिव काउंसिल थी, वहां पे मेंबर्स को इंक्रीज किया जाता है, साथ ही साथ प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल में भी मेंबर्स को इंक्रीज किया जाता है, स्पेशली नॉन ऑफिशियल मेंबर्स को। ठीक है, लेकिन यहाँ पे एक बात ध्यान दीजिए कि जो ऑफिशियल मेजॉरिटी है उसको अभी भी रिटेन किए रखा जाता है कि नॉन ऑफिशियल मेंबर्स को हम इंक्रीज तो करेंगे, लेकिन अगर ओवरऑल हम देखेंगे गवर्नर जनरल लेजिस्लेटिव काउंसिल में तो ऑफिशियल मेंबर्स की मेजॉरिटी होगी। ठीक है, तो अब हम बात करते हैं, अब जब हम बात करते हैं गवर्नर जनरल लेजिस्लेटिव काउंसिल की, तो यहां पे this was the first provision. First provision was, second provision क्या है, the power of Governor General Legislative Council increased. जब मैं बात करता हूं कि the power of Governor General Legislative Council got increased, इसका मतलब ये था कि now the members of Governor General Legislative Council have right to discuss the budget.
कि अब जो गवर्नर जनरल लेजिस्लेटिव काउंसिल के जो मेंबर्स थे उनके पास अब ये अधिकार था कि वो बजट के बारे में डिस्कशन कर सकते हैं, बट कंडीशन क्या थी? Without right to vote. Budget के बारे में डिस्कशन तो कर सकते थे लेकिन राइट टू वोट नहीं था। साथ ही साथ अगर मैं दूसरे पावर की बात करूं तो यहां पे वो they can ask question on the domestic matters. दूसरा अधिकार क्या, डोमेस्टिक मैटर्स के बारे में या डे टू डे जो एडमिनिस्ट्रेशन चल रहा था उसके बारे में वो क्वेश्चन भी कर सकते थे। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं? ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं कि क्योंकि मैं जब मैंने डिस्कस किया था चार्टर एक्ट 1861, तो वहां मैंने बताया था आपको गवर्नर जनरल लेजिस्लेटिव काउंसिल एक एक्सटेंडेड बॉडी तो बन तो गई थी, स्टेबलाइज तो हो गई थी, लेकिन जब वहां पे हमने बात किया था, वहां पे हमने बात किया था कि उनके पास फाइनेंशियल मैटर्स या बजट के बारे में डिस्कशन करने का कोई अधिकार नहीं था। साथ ही साथ जो एडमिनिस्ट्रेशन था उनके बारे में कोई क्वेश्चन भी करने का कोई अधिकार नहीं था। लेकिन अब देखिए जब हम आते हैं 1892 एक्ट में, तो यहां पे गवर्नर जनरल लेजिस्लेटिव काउंसिल को ज्यादा पावर्स दे दी जाती है। What it means, उनके पावर्स को इंक्रीज किया जाता है। उनके पावर्स को इंक्रीज किया जाता है किस सेंस में, कि अब जो है आप बजट के बारे में डिस्कशन कर सकते हैं, लेकिन लिमिटेशन रखी गई कि आप वोट नहीं कर सकते। साथ ही साथ यह भी कहा गया कि आप जो है डोमेस्टिक मैटर्स पे क्वेश्चन भी कर सकते हैं बिना गवर्नर जनरल के प्रियर परमिशन से। मतलब आपको यहाँ पे कोई परमिशन की जरूरत नहीं है, आप डोमेस्टिक मैटर्स पे जो है क्वेश्चन कर सकते हैं, ठीक है। And they were also allowed to ask question on the public interest. अगर मैं थर्ड प्रोविजन की बात करूं तो third provision of system of indirect election. देखिए सिस्टम ऑफ इनडायरेक्ट इलेक्शन की जब मैं बात करता हूं तो यहाँ पे प्रोविजन जो था वो that provision was that a system of indirect election was introduced at the provincial legislative council. कहाँ पे? At provincial legislative council, जहां पे जहां पे आपके municipalities, universities, district board, chamber of commerce, ठीक है, यहां से इनको ये पावर दी गई कि ये रिकमेंड कर सकते थे through the indirect election, recommend कर सकते थे members of provincial legislative council. What it means? It means that the system of indirect election was introduced to elect the members of council. The universities, district board, municipalities, jamidars were empowered to recommend the members of provincial council. तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि system of indirect election was introduced. This was the major step कि इनडायरेक्ट इलेक्शन यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया जा रहा है, क्योंकि जहाँ पे हम पहले बात करते हैं तो वहाँ पे हम देखते हैं कि हर तरफ नॉमिनेटेड नॉमिनेटेड नॉमिनेटेड, इलेक्शन का कोई बात नहीं करता था। लेकिन यहाँ पे इस एक्ट के द्वारा एक इनडायरेक्ट इलेक्शन इंट्रोड्यूस किया जाता है। साथ ही साथ हम इस एक्ट में ये भी देखते हैं कि जो आपकी गवर्नर जनरल लेजिस्लेटिव काउंसिल है उनके मेंबर्स इंक्रीज किए जाते हैं। साथ ही साथ the members of provincial legislative council also got increased, ठीक है, उनके भी पावर्स को इंक्रीज किया जाता है कि वो कोई भी लॉ मेकिंग लॉ बना सकते थे, किसी पुराने लॉ को अमेंड कर सकते थे with the prior consent of governor general, कि आप गवर्नर जनरल की कंसेंट के साथ आप कोई नया कानून बना सकते थे, साथ ही साथ पुराने कानून को अमेंड कर सकते थे, ठीक है। तो अब मैं बात करता हूँ why this act was important. जब मैं बात करता हूँ कि आखिर ये एक्ट इतना इम्पोर्टेंट क्यों था, तो सबसे ज़्यादा जो ये एक्ट इम्पोर्टेंट था वो इस एक्ट था, this act was a major step towards the representative government. ये एक मेजर स्टेप था रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट का मतलब जहाँ पे जो आपके रिप्रेजेंटेटिव हो वो वहाँ पे आपके इलेक्टेड हो, ठीक है। भले ही यहाँ पे एक इनडायरेक्ट इलेक्शन हो रहा था, लेकिन यहाँ पे एक शुरुआत हो रही है एक रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट की। This was the major step towards stabilizing a representative government, ठीक है। बट वहाँ पे लिमिटेशन क्या थी कि this was through the indirect election. तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने जाना Indian council Act 1892 के मेजर प्रोविजंस के बारे में, आखिर उस समय के बैकग्राउंड क्या थे, उनकी मेजर प्रोविजंस क्या थे। हमने पूरी कोशिश की कि आपको एक बेहतर अंडरस्टैंडिंग यहाँ पे प्रोवाइड कराई जाए। इसके बावजूद भी अगर कोई भी प्रॉब्लम होती है आपको, तो आप हमारे telegram चैनल पे कमेंट कर सकते हैं, वहाँ अपने जितने भी आप डाउट्स हैं वहाँ पे भेज सकते हैं। हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपको जल्दी से जल्दी उन डाउट्स का क्लैरिफिकेशन आपको मिल सके। तो इसके लिए आपको करना ये होगा कि आपको हमारे telegram चैनल को ज्वाइन करना होगा और साथ ही साथ व्हाट्सएप ग्रुप पे भी आप उसको भेज सकते हैं। यहाँ तक कि आप हमारे Facebook पेज पे भी ज्वाइन हो सकते हैं। साथ ही साथ मेरा आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप हमारे जो Youth Power Academy का जो यूट्यूब चैनल है उसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, क्योंकि आपका लाइक एंड सब्सक्राइब ही हमारे लिए प्रोत्साहन होगा और हम ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर करने में जो है करने के लिए प्रोत्साहित होंगे और आपके साथ एक बेहतर कंटेंट के साथ आएंगे। तो हमारी पूरी कोशिश होगी कि आपको एक क्लियर अंडरस्टैंडिंग प्रोवाइड की जाए। हमारी सारी क्लासें, हमारी जितनी भी क्लासें, हमारी पूरी टीम सभी सब्जेक्ट के साथ कंटिन्यूअसली अपने मॉड्यूल्स के साथ आ रही है। अर्चना मैम का ज्योग्राफी का मॉड्यूल्स हर अल्टरनेट डे पे आ रहा है। साथ ही साथ मेरा इंडियन पॉलिटी का मॉड्यूल आपको मिल रहा है। ऋषि सर आपकी इकोनॉमिक्स के जितने भी मॉड्यूल्स हैं उनको ले रहे हैं, जहाँ पे वो उन्होंने नेशनल इनकम, जीडीपी, जीएनपी के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। तो हमारी पूरी टीम पूरी कोशिश कर रही है कि आपको एक ऐसा प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कराया जाए जहाँ पे आपको एक कॉम्प्रिहेंसिव स्टडी मिल सके और आपको क्लियर अंडरस्टैंडिंग प्रोवाइड कराई जा सके,
दूसरे जगह जाएं।
जिससे कि आपको कहीं किसी और प्लेटफॉर्म्स पे विजिट ना करना पड़े। तो इसी के साथ मैं अपने इस मॉड्यूल को समाप्त करना चाहूँगा। ओके दोस्तों, धन्यवाद।